Everyone, today I am going to teach you how to write application for change of section. बहुत बार ऐसा होता है कि हमें अपने सेक्शन को चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उस एप्लीकेशन को स्टूडेंट्स कैसे लिखें ये मैं आपको यहाँ पर आज सिखाने जा रही हूँ। फॉर्मेट बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे ऑल लेटर्स में होता है। बिल्कुल आपको मार्जिन लाइन से शुरू करना है। सबसे पहले द प्रिंसिपल, ये तो हर स्टूडेंट को लिखना होता है। Then name of your school, जो भी आपके स्कूल का नाम है वो आप लिखिए यहाँ पर। देन सिटी हमेशा लिखा जाता है, ये आप जानते हैं। After this you have to write date, जिस दिन एप्लीकेशन लिख रहे हो उस दिन की डेट आपको लिखनी होती है। इसके बाद सैल्यूटेशन होता है, रिस्पेक्टेड। अगर आपके मैडम हैं तो मैडम लिखिए और अगर सर हैं तो सर लिखिए, दोनों नहीं लिखना है, यहाँ कोमा लगाना है। फिर, फिर इसके बाद से सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि आप ये बताएं कि आप कौन से क्लास के स्टूडेंट हैं। I am a student of class, जो भी आपकी क्लास है, फोर्थ है, फिफ्थ है, जो भी क्लास है वो आपको यहाँ पर लिखनी है। इसके बाद बताना है कि आपकी समस्या क्या है इसलिए आप से, सेक्शन चेंज करना चाहते हैं। आई हैव बीन सफरिंग, अब आपकी क्या परेशानी है, suffering from asthma for a very long time, क्योंकि अस्थमा जब एक बार हो जाता है तो it takes a very long time. Many times I fail to join my class. अब किस कारण से? बिकॉज ऑफ, अब अस्थमा में क्या होता है, सांस नहीं आती है, बिकॉज ऑफ ब्रेथलेसनेस, यानी कि आपको सांस नहीं आती है।
I have my cousin sister को ज़रूरी नहीं कि आप इसमें अपनी कज़न सिस्टर के बारे में बताएं, आपका फ्रेंड भी हो सकता है। I have my cousin sister, then write name in section B. I want to change my section from, यहाँ पे क्लास भी आपको लिखनी है और फिर उसके बाद सेक्शन लिखना है। From, I want to change my section from, और जो भी क्लास है उसके बाद A to B. As I miss my chapters due to my ill health, I in that case I can take help from my cousin. अब आप क्या चाहते हैं वो उसके लिए बाद की लाइनों में लिखना चाहिए। I shall be highly obliged. Highly का मतलब अत्यधिक और ऑब्लाइज्ड होता है thankful. I shall be highly obliged if you could kindly allow me to change my section.
I want that my study should not suffer in any case, कि किसी भी तरीके से मेरी पढ़ाई प्रभावित नहीं होनी चाहिए। थैंकिंग यू। फिर एक लाइन छोड़ के हमें, जैसा आप जानते हैं फॉर्मेट में योर्स लिखा जाता है और स्टूडेंट्स को ओबीडिएंटली लिखना होता है। योर्स ओबीडिएंटली, देन या write your name, after that write your roll number, class. आपको आ गया समझ में अच्छे तरीके से? आई थिंक कि समझ में आ गया होगा। इस तरह की एप्लीकेशन ट्राई करिए। आप इसमें इल हेल्थ का लिख सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख के बताया है आपका। और अपनी अगर और कोई आपका वजह हो सकती है तो वो भी आप इसमें मेंशन कर सकते हैं इस तरह की एप्लीकेशन में कि चेंज क्यों चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई बच्चा हैंडीकैप्ड है और उसकी क्लास अप स्टेयर्स है, यानी कि फर्स्ट फ्लोर पर, सेकंड फ्लोर पर है और वो वहाँ जा नहीं सकता, तो वो तब दूसरा सेक्शन जो ग्राउंड फ्लोर पे बैठता है उसमें चेंज के लिए कह सकता है। तो ऐसे और भी बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं जो आप एप्लीकेशन में लिख सकते हैं। आई होप कि आपको ये एप्लीकेशन समझ में आ गई होगी। Subscribe the channel and press the bell icon button so that you, you don't miss any of the videos of your class. Thank you very much for watching the video and taking interest in my channel. Bye.